इसका चार्ज डॉक्टर मुनिश तमांग को हैंड़ ओवर किया पांच साल की मेरी प्रेसिडेंट्शिप आज कतम होती है मैं विदर्ब स्टेट के लिए रेप्रेसेंट करते आया हूँ श्रीहरी आने मेरा नाम है मेरी आज पांच साल की प्रेसिडेंट्शिप खतम हुई हमारे प्रीवियस प्रेसिडेंट राजा बुंदेला जी है वो यहां हाजिर है पांच साल बाद जो नए प्रेसिडेंट बने है यह दिज डॉक्तर मुनिश तमाद यू किन आस्किन वोटेवरेंट्वा नेपाली में बोल्चू पाहिली है आज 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 को पूर्वा अद्ध्यक्षा श्रीहरी आने जी जो विधर्वा राज्य अगाडी बनने उटा फ्रंट चा विधर्वा करिंगते संग्राम गरने यह उने सात्यी उनी पूर्वा महरास्टरों के मुपाईट जेनरल मुपाईटे ज मुझना से नो आज़ेक्षा अजो достаточно आज़ेहा है कही माईन आगी तरत इसको अफचारिक पदभार ग्रहन गरने कारेक्रम चाहिए अही ले कोरोना काल मा अली कती हामिलाई आराम भाई को कारण ले यहां दार्जिरिंग मा भेला भायरा हमी सब्सक्राइब गरने मने निर्नाई गरे को अनुसार आजा एन फेनेस को मीटिंग ही मन्नाया टीम को विशायमे तपलाई बताऊनु चाहांचु मलाई यहां रले अध्यक्षे करूप मा मननित गरनु भैको छा हाम रहा वाइस प्रेजिरेंट हुनुछ दूई जाना वाइस प्रेजिडेंट हुनुछ एक जाना वाइस प्रेजेडन्ट हुन्ट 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 अम्रा जेनरल सेक्रेटरी स्री सानियल जी उननुछ वहाँ पनी विधर्भा का उननुछ आनी सेक्रेटरी अरुमा बुंदेल खन बदाशन लदाग बदाशन आनी जकास ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट असाम का छन आनी हम्रा ट्रेजरर को रूप मा स्री शुकला नेवत्या जी जो पईली तिपरा को हुनुँँचा और जो तिपरा गवर्मेंट का स्टेट ट्रेडिंग कॉर्परेशन का चेर्मेंट पनी हुनुँचा वहां ट्रेजर को रूप पा हुनुँचा अज हाम हमी ले चाहे कोओ दाड़जिलिंग का विबिन संग विविद्न संगठन collapse वारेसिक ननाजनेतिक गयराजमेतिक कर लिए ड़िये लिए सब्यक्राफ़ अभे स्थेक होल्डरें विचे अरुन सुन सेरे सदूर्ड रिकस्चद पढसें अंवारेँ में अजनेतिक लिए कि रखे स्थेक्षण आद्राफ्ट्रा राखे लिए सब्सक्षर्ट इनरे वंञे राजिय को विश्वास्त rifn yeah sara reka sann ना अर उ ना निया राजिय को ऊद यह ए निया राजिय के तोड़े रहा बनाया आपनी और थे थलो डूल जन जन जर उधारन कुरूपमा ते लंग कि अगवे तुलो राज जय निया राजिय वें स्मॉल स्टेट्स नो भरेना नुउ स्टेट्स बनने आमिले नामकरन गरें। उननाईसो निरानब्बेन मा श्री जॉर्ज फर्ननंडिस को इनिसियेटिव मा जो तेस समय मा एंड़े सरकार मा कन्वीनर उनुन थेओ आनि वाचपाई सरकार मा उनुन थेओ उनाग इनिसियेटिव मा यो फेडरेशन शुरू भाएको हो आनि एसमा धेरे दिगज व्यक्तितों हरले आफना अध्यक्षता राखेगा छनुन क्रमाईले बनुबने विभेन नाम हरू बनुबने श्री पीए सांगमा जी एस संग जो आज एको दिन मा यो जिमेदारी मालाई दियेको छा रा मैले बड़ा विनम्रत साथ ये जिमेदारी को गहन तालाई भूज दै ये जिमेदारी इले माले ग्रहन करेगी जो तरह साथ है हमरो भूजाई एसमा एक्तम सपस्ट छा ये जिमेदारी ग्रहन गरता मैले व्यक्तिक आज आज आंसार यह सबाई आंदोलन हरूँ नेत्रित्व गरन्य भारा अभी भारा चाही गोरखला लैन्ड मुब्मेंट ले पाय को बने आज़िका हैं येसे ले गर्दा गोर्खरलैंड मुव्मेंट संगा संगलग नभाय का सबय स्टेक होल्डर राजनायतिक, गयर राजनायतिक, संस्तार रो सबय ले रहने यो सबय को नेत्र तो हो बने जाने रहा हमिले NFNS मा अगड़ी बढ़ने आजे निर्नाई गरेको चाऊंग NFNS का आजा डिकलरेशन जो हमिले चर्चा पछी गर्यों यो डिकलरेशन पहली मा अंग्रेजी मा पड़गा सुनाऊने चूँ जस तो लेखिये कुछ तेस पस चाथ इसको इसको इसला ब्रीफ लिमा नेपाली मा पनी बताऊने चूँ यह डिकलरेशन यह प्रकार सा अजिए टूज़ किव संगे माम को फीलिए कैंड I. यह घर ऑजर अंग्रेश्ब्टोफी।! Second point, NFNS reiterates its commitment to the creation of the state of Gorkha Land as a fulfillment of the long-standing aspirations of the Gorkhas. NFNS expresses its solidarity with all groups, political and social, that are committed to the cause and resolves to support and work along with all stakeholders. NFNS is the new state of Gorkha Land, and the new state of Gorkha Land, which is the new state of Gorkha Land, and the new state of Gorkha Land, that will be the same as the federal government of Gorkha Land. And the government of Gorkha Land, जानतलाई अजय बल्यों गरदई एक देश तरह धेरे राज्य, एक देश बहु राज्य को नारा लिये रहा, जो चई सम्विधान को अनुसार को नारा हो, इसलाई लिये रहा, NFNS अगाड़ी बढ़ने चा, दोस्रों बूंदामा, NFNS ले गोर्खाहर को दीर्ग कालीन जो आका परा WORन चा वार यह एजान आन्दोलतमा जातिայि जडित संकथन हरूचन, एस गोर्खालाई राज्य निर्मान को अन्दोलतम्न जातिवनी संग लगन समू हरुछन, चाहते हो राजनेतिक होस, या गय राजनेतिक होस, या सामाजीक होस, सबै संग मीले रहा, सबैलाई सपोर्ट गर दगर दगर सबै साथ मा मीले रहा काम गरने हमिले संकल्प गरेगाशों। को संगति हमिले पाई हो रो वाह सी अंपनी चर्च करें वा रुए विच्छा रिखार मरेशं रेंस पराइस हो है मुह ठोड़े करें आजे किरसे क करें से कि अ । दिक्रेसें नने को कुम अब है का अर परेश कहन वरी जुब के क्ला सन की जेसे वूं e वीधरबा अठेक सथैगे हुएॹ लधाक पन्य यामरा साथी राद राद पार, राणो राऍवा स्थैट्रा राद अए। बोर Dw거든요 delag पन्य अए अए अधिर्ण पन्य आयए को अफ्यूलravmen पन्य पन्य आये को छैगे। सानी ने थैवसे ने आट लीग बादी हुचावी अबारिंगरा कै उचे लान मोझे हुचावा रांब लाहिकर लुफो पहुषा? सानी ने लएच जे पेनिएक पोहुचावी? करेंज सत्राइ। उनियुक फेन प्रिश किया एंएरे घरेवार। एंग रहें फिरेज अभरा इंगार इंग जी एंगेंगाति फ्राइदिट बेहां है था स्दिव एंग सेटेटवडेटि एंगीर झाले लेडिया प्ट मतार इंगा थेडि़ का हुआ झाले फाने उन पर मे जहाती है कि नेद्व अपुड़ ओन पता है, सबस्वेट अखनी है कि यह इन्फ ए्थन एंदियु अथज़ नेट प्यूब प्रेसिटेन उन्होंपुब इन्हों कि एंपुड बाइच कि आफू इन्पेट बाइव टहूब that in view of the Darjeeling Declaration, NFNS will now take up the issue of creation of small states with the Central Dispensation in accordance with, since NFNS does not believe in any kind of violence, it believes in non-violence, the issue of process for creation of new states would be taken up by NFNS in its right course as soon as possible. But like, how effective has the NFS been so far? What is your personal opinion? Well, the NFNS has been effective in as much as we have helped in creation of the state of Telangana. Shrippu Surayani, Jharkhand was very much with us. Jharkhand State's creation is another good example of what has been achieved. We have failed in as much as, despite the BJP having promised Vidarb, we were unable to persuade them to create the Vidarb state. This is more recently. We have not yet been successful in moving the center to give full statehood to the Delhi government, which is still a, as you know, half a state. It does not have the status of a full state. And lastly, the Gurkha land matter. We have passed a resolution in 2017 supporting the Gurkha movement, but until this meeting, we were unable to do much for the Gurkha movement. So our plus and minus positions are these. So will it just be submitting memorandums to the central government or do all that? The NFNS by itself does not participate in the local agitation. Its members conduct the local agitations in the areas where they are. NFNS lends its support by giving that agitation, national exposure, and by moving powers in Delhi. Creation of a state happens in parliament. So we have to be able to build a pressure lobby in parliament. Have you drawn a timeline to how to... It depends on situation to situation. We had, for example, speaking of my own state, with Vidarbha. We had a timeline. We had expected to have a state of Vidarbha going by the year 2018. It did not happen. 2019 elections has wiped out the possibility of BJP supporting the statehood demand of Vidarbha. No, I mean a timeline for the agitation of the programs. I am not reading agitation of the programs. Our NFNS programs have a timeline. Four meetings a year in regional areas. One national convention is planned every year. Besides this, whenever some... For instance, if the Gurkhalis take a Morcha to Delhi, we go to Delhi and we participate in it. If they hold a press conference, we participate in the press conference as all the statehood demanding areas supporting this particular state's demand. So that happens. And the timeline depends very much on what is nationally happening. Right now nationally, we have the Gurkhas as one very strong central movement. and of course, Ladakh, which is now demanding full statehood. So whenever their agitations will be there, National Federation will be participating. Is there a plan for the local bodies, like not the NFC, but the participants or the members of the NFC to actually come out with a combined, you know, some kind of a program? Yes, there is. There is. But that is always with reference to that local people's agitation. If the Gurkhalis want to agitate for their demand with the Gurkha people by fighting elections, then we will do whatever we can to help them in their endeavor. But if they feel that no, fighting elections is not how they want to go about it and they want to have agitations or dharna's or a mordha, we will help in that also. But we do not plan for them. The planning has to be theirs. We only support them. Do you think that the government at the center is, you know, like a, is willing to go for the prison government? We are very, very, the prison government. We are very disappointed with the government at the center primarily because it had promised statehood to several parts of India and it has taken no steps thereafter to fulfill its promise. we have very little expectation therefore that through constitutional means which requires the parliament to consider these demands we are not hopeful that the present ruling coalition will bring these demands before the parliament. So what is the way forward? The way forward is to make sure that enough pressure is built at the local level so that the local representatives who sit in parliament start voicing their demand. this we have seen in the case of Telingana this we have seen in the case of Jharkhand and depending on the amount of pressure the local demands can mount parliament reacts. as a central body will you be guiding the local bodies to start a particular pressure thing kind of thing once their own plan is made if they say that we want to build pressure by a morcha or a dharna or by some form of agitation so long as it is non-violent and so long as it does not resort to bloodshed we are willing to support that. we do not support violent forms of state road agitations.